जंगल वाले बाबा नामो नामाहा जंगल वाले बाबा नामो नामाहा तारो मुझे विशेश करुना कर करुना करो कर से दो आशीश उर्षर्ग विजेता एक हजाराथ स्री पार्षनात भगवान की वर्तमान शाशनायक महावीर भगवान की अहिंसा मैं विश्व धर्म की आचारि कुंद कुंद भगवान की चारित्र चक्रवत्ती आचारि शांति सागर्जी मराज की संत स्रोमनी आचारि गुरुबर्श्री विद्या सागर्जी मराज की चैर्ज़ वाले वावा की चैर्ज़ कारा गुर्देव का जाशनायक जिस पकार पानी का सवाव सीतल होता है उसी प्रकार जीव का सभाव लीत रागता है उर्द गमन है जीव शुद्ध निस्टे ने की द्रश्टी से देखा जाए तुवा सदा शुद्ध रहता है लेकिन व्यवहार ने के द्रश्टी से देखते हैं तो अक कर्म मल से लिप्त होता है द्रश्टी कर्म भाव कर्म और नो कर्म इन तीन प्रकार के कर्मों की वज़े से ये जीव संसार में परिब्रबन करने लगता है मैंने कहा था अगनी का सभाव जलन्शिल है जल का सभाव सीतल है जिस प्रकार जल को बाई निमित्य मिलते ही जल में अगनी का संयोग होते ही वह जल गरम हो जाता है उबलने लग जाता है और लेकिन जैसे ही अगनी के निमित्य को हटा देते हैं जिस प्रकार से हम चूले में से अत्वा गैस बत्ती को बंद कर देते हैं तो चूले में से लकडी को जलती लकडी को हटा लेते हैं वैसे ही वह पानी पुना अपने सुभाव की और आने लगता है मैं यहां पर जंगल की साधना लोग कहते की मारा जब जंगल की साधना क्यों करते हैं मैं यहां पर आकर के प्रतिक प्रकर्तिक के बीच में प्राकर्तिक जीवन जीना चाहता हूं इसलिए मैं जंगल की साधना करता हूं बंदवो यहाँ पर आने के बाद मेरा ही नहीं यह सारे भव्य प्राणियों का यहाँ पर भाय निमित नहीं है पंचेंद्री विशय नहीं है रागद्वेश और लड़ाई जगड़ा के कारण नहीं है रागी लोग नहीं है और यहाँ पर प्राकर्तिक जिवन जीने वाले सं कि तो देखने के लिए जो भी आता है प्रक्रती को देखकरे मंत्र मुखथ हक्ता है और जर्णें को देखकर और उस जर्न के किनारे करके कि अंदर अपने आत्मा में जर्जर जर्ने वाले सिद्ध आत्मत। उने जरने वाले उन्हों साधकों को देख करके और मंत्र मुद्धो जाता है उनके सारे विभाव पर नितिया समाथ तो जाती है इसी प्रकार निमित्य हड़ते ही यहां पर कोई पंचंद्री का विशेह नहीं यह राग लिवेश का विशेह नहीं यह सिर्फ आत्मकल्यार आत पांच हजार लोग मास मदिरा नशा का त्याकर निकले तो यार वह जाते हैं इन कानूं को हम कवड़ो रुपए खर्च करके नहीं कर सकते बंदूओं यह हम लोगं का परंशो बाग है कि मैं तो यह कहना चूंगा भगवान पार्शनात में अपनी जात्रा प्रारंब करके क अपने तेवर में था और इतना ही नहीं पानी गिरने के बाद मेरे उस्सा और बढ़ गया था किन्तु आप सभी के भावनाओं को धान में रख करके मैं उसको छोड़ करके यहां पर आया हूं प्रकरती सादक को साथ देती हैं पशू सादक को साथ देती हैं और इतना ही मैं में देख रहेते हम लोग भी देख रहेते आप लोग वी देख रहेते जब हम यहां पर आये तब तक чет keez रहा था और मेरी जाने की तैयारी होते ही पानी गिरना जाता इसके बीचे और नु करम के निमित से पंचंद्री विशों से उपर उड़ जाते हैं तो वी तरहता कि वह अगर सर होते चले जाते हैं और यह सारे कर्मों को नाच करके किवल ग्यान को प्राप्प्त करके निर्वान तो प्राप कर जाते हैं बंदो आज मैं जान रहा हूं प्रकर्टी कब तक रुकेगी कब तक आज इसका पारण करेगी कि उन्हें अपना सब्र अपने सयम रखा लेकिन उन्हें के लिए और वो भी मेरे लिए बुला रहा है अब तो हो गया तुम्हारा कारेक्रम अब निकलो म अपने मन मंदिर में अपने चेतन के मंदिर में पहुंचा साधना के लिए मैं सागत कर रहा हूं बंदो इस प्रकार्टी के देखो मगवान पार्शनाथ में कमट उनके उपर दस बहुत तक उपसर करते रहे लेकिन इसी आत्मा के सुभाव और शमाग उनके कारण और वीतर लोग में हैं और करता है भुटता है संसारी ये अडि-अडि के साथ वूर्द गमन भी उनका लक्षन है जिस प्रकार दीपक जलती है तो जलने के बाद तक्यार उसके लोग उपर की और जाती है सबासे वूर्द गमन इसी को बोलते है जिस प्रकार बंदन से मुठ्ध हो ज नहीं है लेकिन वह पक्कर के जब फट जाता है फल फटते ही उसका यरंज का वीज ऊपर के ऊड़ता है इसी पकार पूर्व प्रयोगा अर्थ पूर्व के प्रयोग के कारण ध्यान के माद्यम से आत्मा को ने करम और द्रविकर्म भाव करम और नो करम इन तीनों करमों से आज निर्वान महौश्तों के साथ साथ आप लोगों और भी कुछ बनाया हाँ अब मैं स्विकार कर रहा हूं कि आप लोगों ने में याद दिलाया कि मैं आप सबसे कहना चाहूंगा आप लोग भी इसी प्रकार ये कल्पना करें की चतुरत काल कैसा होगा चतुरत काल में पारश्पनाद भगवान ने उसर को कैसे जेला कैसे साधना की और कैसे अपने आत्मा का कल्यान किया मैं यही कहना चाहूंगा आप सब के लिए कि वे अनंतिकाल के लिए संसार से मुक्त होगे अब यह कभी लाट करके संसार में नहीं आ सकते हैं उन्हें अब युवाव नहीं पेदा हो नहीं हो सकते है इसलिए वीतराग्ता और वूर्द गमन आत्मा का सबाव है हम कर्मों के कारण इस जमीन पर बेटे हैं हम भारी बन गए हैं कर्मों से शरील से जैसे ही मुप्ती मिलेगी वैसे ही उपर कि और वूर्द गमन कर जाएंगे ये उर्द गमन जीवी का सबाव है और अनंत काल के लिए अनंत गुनों के साथ लोग के अगरभाज में विराजमान हो जाएंगे आप लोगों ने मुझे आज याद दिलाया है आपका पचास साल पूरे हो चुके हैं जन्म जैन की हम लोग मनाते नहीं है किन्तु मैंने कहा कि आपने याद दिलाया मुझे ऐसा लगा कि कम से कम अर्द से तक तो पूरा पार हो गया है किन्तु इसके बादूद भी मेरे को खुशी इस बात की है कि इस पचास साल पूरे होने में तैजिस साल उन्हें वस्ता में मैंने जिये गए यह मेरा जीवन है और वर्स जंगल में रहने के सवबागी मिना गए और हज़ारों रातों अमलों के कल लियान करने के सवबागी मिना गए बंदू मैं ऐसे ही जीवो ऐसे ही जीवन जीता रहे जिवन के अंतिन संक्ट अई इंसल के काम करो जनकेयाओं के काम करो बेस्थ फमाग के उताان के काम करो ऐसा लगता है तरही साल 15 में से चैए साल युनिय अवस्तान है मेरा सोबाग ये मैं आज आप लिवने याद जिलाया है अभी आपका भाग काम है मिश्चित है मैं भी जिस प्रकार प्रकरती पानी बरस रही है उसी प्रकार उसी पानी में खड़े हो करके मैं भी अपने कर्म रुपी मलग को दोना चाहता हूँ अपने आत्म का कल्यान करना चाहता हूँ बंदो ये पानी का जब ज्ञाव जो धार प्यार के अमदन से मैं नीशे खड़े कर जब साथ में करता हूँ ब्रम्व अंदर में आकर के जब प्यर बैड़ पानी रंग गिरने लगता है उस समय ऐसा लगता है शारे शरीर के, अंदर के सारे विकारण को और इसके साथ सा प्रमूं को भी बहा करके ले जा रहा ऐसा करता है बंदो मेरी आत्मा सुद्ध हो ये में प्रवित्र होता जा रहूं ऐसे लगने लगता है आपने आज याद दिलाया मिस्टित्र रुशे मैं इसी पकार साधना करके कोई अपना कल्दान करे या न करे मैं अपना कल्दान करूँ और उल्टिन दिन तक ऐसे तक की भावना अपसे साधना की भावना अहिंसा की भावना बनी रहे और ये भी कहना चाहूंगा वास्तों में महां मैं आज स्विकार करता हूँ, मेरा आज जन्म हुआ था, आपने याद दिलाया है, किन्तु मैं तो पल-पल एक एक चन में एक दिन में नया जन्म ले रहा हूँ, यह पर जंगल में साथ ना करके, मेरे जन्म को उस जन्म को कोई ने देख पाता है, बंदो कितना विच्त लगत रहा है मेरा रोज नया जन्म हो रहा है प्रति दिन प्रतिक्षन में नया जन्म को धारन करता हूं वास्तों में आपने जन्म जवन्ती मना करके अक्वा याद दिला करके आपने याद दिलाया है है चिन्मे सागर कि आप पचाव साल के हुए सेयम को धारन किया है आपको जन्म हम म्रत्यु पर विजय नहीं प्राथ करते हैं जब तक म्रत्यु महास्तों नहीं मनाते हैं तक जन्म पर मात करना संभव नहीं है जन्म जराके म्रत्यु को नाश करना संभव नहीं है मैं इस संयम के धारन साथना करते हुए मैं यह सोचता रहता हूं यह अंतिन समाजी यहीं भावना के साथ, आँप्ड के लिए अस्यूराद वास्तिक संसार के स्वरुप को समझे आत्मा के स्वरुप को समझे और इसी परकार जिस परकार पाईश्माज भगवान में केवल ग्यान और निर्वान को प्राथ acabou तुम भी एक दिन तीनों प्रकार के कर्मिमल को नाश करके आब भी केवल ग्यान और निर्वान को प्राथ करे इसी भावना के साथ अहिंसा परमो धर्म की जंगल वाले बाबा नमो नमाँ